दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Indian air force के फिलहाल जो Squadron स्ट्रेंथ है वो करीबन 30 के आसपास Squadron का है, जबकि Indian Air Force को अगर चाइना और पाकिस्तान दोनों के साथ एक साथ लड़ाई लड़ना है तो कम से कम बयालीस Squadron एयरक्राफ्टों का जरूरत है। और फिलहाल दोस्तों, Indian Air Force अपने रिक्वायर्ड Squadron स्ट्रेंथ से करीब करीब बारह Squadron मतलब करीबन दो सौ चालीस एयरक्राफ्ट पीछे है। हालांकि Indian Air Force के तरफ से अपने Squadron स्ट्रेंथ को सुधारने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है और लगातार इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके ऑर्डर प्लेस किया जा रहा है। दूसरी तरफ दोस्तों, Squadron स्ट्रेंथ को बढ़ाना इसीलिए भी अति आवश्यक है क्योंकि चाइना लगातार इंडियन बॉर्डर के नजदीक अपने एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट जहां पे कर रहा है तो वहीं पे चाइना का सबसे बड़ा ताकत है उसके अधिक मात्रा का हथियार। चाइना के बेड़े में ज्यादातर मॉडर्न एयरक्राफ्ट या मॉडर्न इक्विपमेंट तो नहीं है, लेकिन चाइना संख्या बल के ऊपर अधिक ध्यान देता है और इस कारण के वजह से एक तरीके से चाइना काफी बड़े मात्रा में हथियारों को अपने बेड़े में शामिल कर रहा है। और चाइना पाकिस्तान को भी एक तरीके से अपने गुलाम बना चुका है। मतलब आने वाले समय में अगर कभी चाइना के साथ भारत का कोई लड़ाई होता है तो ये सुनिश्चित है कि पाकिस्तान भी उस लड़ाई का हिस्सा बनेगा, मतलब भारत को दो मुखी लड़ाई लड़ना पड़ेगा। पर दोस्तों, इस दरमियान एक बड़ा खबर यह है कि इंडिजीनियस तरीके को जिस तरीके से अपनाया जा रहा है और इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों को जिस तरीके से बड़े मात्रा में परचेस किया जा रहा है, इससे Indian Air Force के जो Squadron स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे करके सुधर रहा है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि अब और अधिक Tejas मार्क वन ए और मार्क टू जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदने के साथ साथ Indian Air Force की तरफ से अपने Squadron स्ट्रेंथ को और अधिक बढ़ाने को लेकर भी तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक Indian Air Force की तरफ से अपने जो Squadron है उसे और मजबूत करने को लेके तेजस मार्क वन और मार्क टू जैसे नेक्स्ट जनरेशन दोनों एयरक्राफ्टों के साथ काम किया जा रहा है। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि Indian Air Force इन दोनों एयरक्राफ्टों के साथ अपने बेड़े के जो Squadron स्ट्रेंथ है उसे भी मजबूत करना चाहता है। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि साल दो हज़ार इक्कीस में ऑलरेडी Indian Air Force की तरफ से करीबन तिहत्तर तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया जा चुका है और अब और एडिशनल सत्तानवे तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। जिसके साथ अगर देखा जाए तो Indian Air Force के बेड़े में total एक सौ सत्तर Tejas mark one A aircraft हो जाएगा, जबकि इसके अलावा इससे पहले Indian Air Force के बेड़े में बत्तीस तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों को शामिल किया जा चुका है और additional अठारह Tejas mark one twin seated trainer वेरिएंटों का भी ऑर्डर है। कुल मिला के दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के साथ Indian Air Force के बेड़े में आने वाले समय में करीबन दो सौ बीस तेजस मार्क वन और मार्क वन ए के अलग अलग वेरिएंट होगा। और फिलहाल दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को देखा जाए तो ये करीबन आठ से सोलह एयरक्राफ्ट सालाना दर पे बन रहा है, तो वहीं पे साल दो हज़ार छब्बीस से इस प्रोडक्शन रेट को बढ़ा के करीबन चौबीस एयरक्राफ्ट पर ईयर के दर पे बनाया जाएगा। और इसके लिए नासिक में और एक मतलब तीसरा प्लांट को भी तैयार किया गया है जो कि अपना एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू कर चुका है, लेकिन यहाँ से एयरक्राफ्टों का सप्लाई साल दो हज़ार छब्बीस से ही शुरू होगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि साल दो हज़ार छब्बीस से ही Indian Air Force हर साल दो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के Squadron को भी तैयार करना चाहता है ताकि Indian Air Force के Squadron स्ट्रेंथ को मजबूत रखा जा सके।
जबकि दोस्तों तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के सफलताओं को देखते हुए तेजस मार्क टू मतलब और आधुनिक और बड़े आकार के एयरक्राफ्टों के ऊपर भी काम किया जा रहा है। और एक बार इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने के बाद रिपोर्ट के मुताबिक करीबन 120 से 130 मतलब कम से कम छह साढ़े छह Squadron एयरक्राफ्टों को तो अवश्य परचेज किया जाएगा। जबकि कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये तो केवल मात्र इसका इनिशियल ऑर्डर होगा और जिस तरीके से करीबन तीन बैच में तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है, उसी तर्ज पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भी सेकंड बैच के अंतर्गत परचेस किया जाएगा, जिससे कि इन एयरक्राफ्टों के संख्या कम से कम 200 मतलब 10 Squadron हो। दोस्तों तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर गवर्नमेंट के द्वारा ऑलरेडी साल 2022 के सितंबर महीने में फंडिंग एलोकेट किया जा चुका है और रिपोर्ट के मुताबिक फंडिंग एलोकेशन के तीन साल के बाद एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप रोल आउट होता है, जबकि कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद इन एयरक्राफ्टों को और अधिक इंडिजीनियस करने के लिए इन एयरक्राफ्टों के रोल आउट को थोड़ा डिले किया जाए और साल 2026 के अंत तक इन एयरक्राफ्टों को रोल आउट किया जाए, जबकि साल 2027 में एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट और शायद इस दशक के अंत में मतलब साल दो में इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को शुरू कर दिया जाए। अब दोस्तों अगर तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों के साथ मार्क टू को मिलाया जाए और इसके टोटल Squadron को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक 220 तेजस मार्क वन और मार्क वन ए मतलब 11 Squadron एयरक्राफ्ट होता है और 200 तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट मतलब करीबन 10 Squadron और एयरक्राफ्ट होगा, जिसका मतलब है कि इन दोनों एयरक्राफ्टों के सहारे Indian Air Force में 21 Squadron को जोड़ा जा सकेगा। वहीं पे 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को भी खरीदने का इरादा रखा जा रहा है, जिसका मतलब है करीबन छह और अतिरिक्त Squadron, जबकि एएमसीए मार्क वन और मार्क टू को मिलाकर टोटल Indian Air Force में सात Squadron का अब तक कमिटमेंट किया जा चुका है। और इन सभी चीज़ों को अगर मिलाया जाए तो Indian Air Force में आने वाले समय में नए चौंतीस Squadron एयरक्राफ्ट होगा। करंटली Indian Air Force के बेड़े में तीस Squadron एयरक्राफ्ट है, जिनमें से करीबन तेरह Squadron के आसपास सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों का Squadron है, क्योंकि इसका संख्या करीबन 260 है। और दोस्तों इनमें भी बढ़ोतरी किया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक Indian Air Force के द्वारा 12 और सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है। और दोस्तों Indian Air Force के बेड़े से अगर बाकी बचे मिग 21, जैगुआर, मिराज 2000 और जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों को रिटायर्ड कर भी दिया जाए, तब भी आने वाले समय में Indian Air Force के बेड़े में यह दो सौ बहत्तर सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट तो अवश्य होगा, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों के मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम मतलब सुपर सुखोई प्रोग्राम को भी रन किया जा रहा है और इसके साथ ये Tejas mark one, mark two, AMCA और 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के Squadron जुड़ने पर Indian Air Force के बेड़े में कम से कम 47 Squadron के आसपास एयरक्राफ्ट होगा। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो मिराज 2000 एयरक्राफ्टों को भी रिटायर करने के लिए अभी थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों को भी स्वदेशी तरीके से मॉडर्नाइज करने का बात कहा जा रहा है और शायद साल 2035 तक इन एयरक्राफ्टों को आसानी से इस्तेमाल किया जाए। मतलब आने वाले समय में Indian Air Force में काफ़ी बड़ा बदलाव होगा और ये बदलाव संपूर्ण रूप से स्वदेशी एयरक्राफ्टों के बेस पे होगा। अब दोस्तों स्वदेशी एयरक्राफ्टों को लेके यहाँ पे बात हो ही रहा है तो आप लोगों को मैं और एक बड़े और महत्वपूर्ण स्वदेशी डेवलपमेंट के बारे में भी बता देता हूँ। और दोस्तों ये डेवलपमेंट भी Tejas mark two aircraft related है।
दोस्तों, कुछ दिन पहले खबर आया था कि शायद Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को रोल आउट करने के लिए और थोड़ा इंतजार किया जाए और अधिक इंडिजीनियस कंपोनेंट मतलब 80 प्रतिशत इंडिजीनियस कंटेंटों को इस्तेमाल करके इन एयरक्राफ्टों का रोल आउट साल 2026 तक ही अंजाम दिया जाए। तो वहीं पे अब खबर आ रहा है कि शायद रोल आउट में देरी ना करके इन एयरक्राफ्टों के रोल आउट सेरेमनी को जल्द से जल्द अंजाम दिया जाए। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को लेकर शायद थोड़ा इंतज़ार करना पड़े। अब रिपोर्टों के मुताबिक एयरक्राफ्टों के रोल आउट के एक साल के बाद एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया जाता है, लेकिन रिपोर्टों में अब दावा किया जा रहा है कि शायद Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेके जितना डिले एक्सपेक्ट किया जा रहा था उतना डिले ना हो, लेकिन इसके जो फ़र्स्ट फ़्लाइट है वो शायद तय समय पे ना हो। हालाँकि ऑफिशियली अभी तक इसे लेके कोई ऐसा जानकारी नहीं आया है, लेकिन पिछले बार जिस तरीके से मीडिया में ऐसे इसे लेके खबर आया था उसी तर्ज पे इस बार भी खबर आ रहा है कि शायद इन एयरक्राफ्टों के जो रोल आउट है वो साल 2025 के मध्य तक अंजाम दिया जाए। पर दोस्तों, इस रोल आउट को अंजाम देने के लिए ये भी दावा किया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों में रोल आउट के दरमियान शायद कुछ क्रिटिकल कंपोनेंटों को इंस्टॉल ना किया जाए और यही सबसे बड़ा कारण है जिसके वजह से दावा किया जा रहा है कि रोल आउट के बाद जितने समय के अंदर एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट होना था उतने समय के अंदर एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट शायद ना हो। अब वैसे अगर देखा जाए तो छह महीने से एक साल के अंदर रोल आउट के बाद फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया जाता है, पर यह फ़र्स्ट फ़्लाइट डिपेंड करता है कि रोल आउट के दरमियान एयरक्राफ्टों में कितने क्रिटिकल कंपोनेंटों को जोड़ा गया है और कितने काम और बाकी है। हालाँकि दोस्तों, दूसरी तरफ़ वही पे टाइमलाइन के इन कंट्रोवर्सियों के बावजूद कुछ और मीडिया में यह भी दावा किया जा रहा है कि साल 2026 के शुरुआती समय में ही इन एयरक्राफ्टों के रोल आउट पॉसिबल है और उसी साल ही अंत तक इन एयरक्राफ्टों को फ़र्स्ट फ़्लाइट के लिए रनवे की तरफ़ लिया जाएगा। जबकि दोस्तों, आपको बता दूँ कि एयरक्राफ्टों के रोल आउट बेसिकली एयरक्राफ्टों के फंडिंग जारी होने के तीन साल के बाद होता है और साल 2022 के सितंबर महीने में अगर फंडिंग जारी हुआ है तो एयरक्राफ्टों के रोल आउट साल 2025 के सितंबर महीने तक होना चाहिए और अगर इसमें थोड़ा बहुत डिले भी होता है तो साल 2026 मतलब एक साल के ही डिले के अंदर एयरक्राफ्टों को रोल आउट कर लिया अगर जाता है तब भी ये भारत के लिए एक बड़ा अचीवमेंट होगा। जबकि दूसरी तरफ़ ये भी खबर है कि इन एयरक्राफ्टों को पहले जहाँ पे पैंसठ प्रतिशत इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों के कंटेंट से लैस करके लाया जाना था तो वहीं पे अब रोल आउट के दरमियान एयरक्राफ्टों में कम से कम अस्सी प्रतिशत इंडिजीनियस कंपोनेंट होगा। अब दोस्तों, ये भारत के लिए एक बड़ा अचीवमेंट है क्योंकि जिस तरीके से एक के बाद एक स्पेयर पार्ट्स के इश्यूज से भारत को गुजरना पड़ रहा है और उस दरमियान अगर अधिक स्वदेशी कंपोनेंटों से एयरक्राफ्ट लैस होता है तो, तो ये स्पेयर पार्ट्स और सप्लाई चेन का जो झंझट है वही निपट जाएगा। कुल मिला के दोस्तों, Tejas मार्क टू एयरक्राफ्ट और तेजस मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्ट आने वाले समय में Indian Air Force में काफ़ी क्रिटिकल रोल निभाने वाला है और शायद यही एक बहुत बड़ा कारण है जिसके वजह से इन दोनों एयरक्राफ्टों को काफ़ी बड़े मात्रा में खरीदने को लेकर भी तैयारी किया जा रहा है और शायद यही एयरक्राफ्ट Indian Air Force के Squadron स्ट्रेंथ को आने वाले समय में और अधिक बढ़ाने में मदद करे। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ़ से क्या बयालीस Squadron से अधिक संख्या में एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल करना चाहिए या फिर केवल बयालीस Squadron तक ही भारत को सीमित रहना चाहिए? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।